प्रिय विद्यार्थी, आज के इस क्लास में आप सभी लोग का स्वागत है और हम लोग इसमें MICROBIAL INTERACTION पर चर्चा करेंगे। जब लिविंग ऑर्गेनिज्म दो किसी दिए गए स्थान में रहते हैं तो विभिन्न प्रकार से अपने प्रत्यक्ष और परोक्ष गतिविधियों के द्वारा एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। कभी वह उन दोनों के पक्ष में होता है, कभी एक के पक्ष में होता है और कभी दोनों के लिए नुकसानदेह होता है या किसी एक के लिए नुकसानदेह देह होता है, दूसरे के लिए सामान्य। तो नाना प्रकार के जो माइक्रोब आपस में इंटरेक्ट करते हैं उसी की चर्चा आज हम लोग करेंगे। Biological interaction are the effect of that organism in a community have on one another, माने एक दूसरे पे जो प्रभाव है कम्युनिटी में रहते हुए बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म का जो एक दूसरे पे प्रभाव है वही MICROBIAL INTERACTION है। There are completely different kind of microbial interactions which incorporate interaction with different microbes, plant, germ interaction promoting plant growth, interaction animal, interaction with humans and interaction with water etcetera. तो <clears throat> इसमें हम लोगों ने ये देखा कि जो माइक्रोब आपस में इंटरेक्ट करते हैं उसमें जो इंटरेक्शन होता है उसके अलग-अलग प्रकार होते हैं। Microbial, microbial interactions are ubiquitous, diverse, critically important in the function of any biological community and are crucial in global biogeochemistry. तो कहने का तात्पर्य है कि जो माइक्रोब के बीच इंटरेक्शन जो होता है यह सार्वभौमिक है और इसके द्वारा बायोलॉजिकल कम्युनिटी के फंक्शन के महत्वपूर्ण कार्य किए जाते हैं। अब थोड़ा छोटा में ये देखिए कि प्रोड्यूसर यदि फूड मटेरियल बता, बनाता है तो उसको हर्बीवोर, कार्निवोर, डिकम्पोजिशन के द्वारा माइक्रो सब एक दूसरे से ईटिंग एंड बीइंग ईटन की प्रक्रिया से आगे बढ़ाते हैं। तो अनेक ऑर्गेनिज्म जो कम्युनिटी में रहते हैं वह एक दूसरे के लिए महत्वपूर्ण हैं। तो यह मैं एक वैसे एग्जाम्पल दिया कि लार्ज स्केल पे जो सबको दिखाई पड़ता हो।
The most common cooperative interaction seen in microbial system are mutually beneficial. The interaction between uh, the two population are classified according to whether both population and one of them benefit from the association or one or both population are negatively affected. There are many sorts of symbiotic relationship such as mutualism, parasitism, amensalism, commensalism and competition, predation, protocooperation between the organism. आ, कहने का तात्पर्य यह है कि जो माइक्रोब के अंदर, माइक्रोब में कम्युनिटी के अंदर माइक्रोब के बीच इंटरेक्शन होते हैं, यह इंटरेक्शन को अनेक प्रकार के होते हैं और इन्हें वर्गीकृत किया गया है। और यह जो वर्गीकरण का काम है इसका मुख्य आधार है कि उसमें से दोनों को लाभ होता है या दोनों को हानि होता है, या एक को लाभ होता है और दूसरे को हानि होता है, या एक को लाभ होता है दूसरे को कुछ नहीं होता है, या एक को हानि होता है और दूसरे को कुछ नहीं होता है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि लाभ और हानि दोनों इंटरेक्टिंग ऑर्गेनिज्म के बीच ही जो घटना होती है, जो लाभ हानि होती है, वही इसका आधार बना है। और इसीलिए इसे पॉजिटिव और निगेटिव इंटरेक्शन के दो ब्रॉड ग्रुप में, ब्रॉड सब ग्रुप में MICROBIAL इंटरेक्शन को बांटा गया है और फिर इन दोनों के अलग-अलग और भी विभाजन होते हैं। जो पॉजिटिव रहता है उसमें दोनों को फायदा होगा। अब जैसे आप जानते हैं राइजोबियम लेग्यूम कॉम्प्लेक्स बनता है, तो इस प्रकार से दोनों को फायदा होगा और कुछ ऐसे होंगे जिसमें दोनों को नुकसान होगा। हम एक एक करके सब चीज़ दे, देखा जाएगा। पर इस प्रकार से जो रिकॉग्नाइज किया है गया है MICROBIAL इंटरेक्शन को, उसमें mutualism है, पैरासिटिज्म है, amensalism है, commensalism है, Competition है, प्रीडेशन है, protocooperation है। अब देखिए यहाँ पर MICROBIAL इंटरेक्शन को दो ग्रुप में बांट दिया गया, पॉजिटिव इंटरेक्शन, अब mutualism है या सिंट्रॉफिज्म है, कोऑपरेशन मतलब, या commensalism है या protocooperation है, प्रीडेशन है, पैरासिटिज्म है, Competition है या amensalism है। इनमें से प्रत्येक को हम लोग अलग-अलग डील करेंगे।
देखिए, जो पहले में बताया गया वही चीज़ें यहाँ भी ऊपर पहले दो लाइन में type of microbial interaction positive के साइड में और निगेटिव के साइड में। Mutualism is defined as relationship in which each organism in interaction gets benefited from the association. जब उस एसोसिएशन से दोनों ही लाभ, लाभान्वित होते हों तो उसको mutualism कहा जाता है। It is an obligatory relationship in which mutualist and host are metabolically dependent on each other. अब देखिए, mutualism में दोनों को लाभ हो यह पर एक क्राइटेरिया है और दूसरा क्राइटेरिया यह है कि उनके बीच का यह संबंध inter relationship among them is obligatory, वह अनिवार्य है। म्यूचुअलिस्टिक कुछ इस प्रकार से अनिवार्य है कि दोनों एक दूसरे के मेटाबॉलिज्म पर निर्भर करते हैं। जैसे अब राइजोबियम लेग्यूम कॉम्प्लेक्स को कहा था तो उसमें क्या है कि राइजोबियम को लेग्यूम से कुछ प्राप्त होता है और लेग्यूम को राइजोबियम से प्राप्त होता है। Mutualistic relationship is very specific where one member of association be replaced by another species. Mutualistic relationship is very specific where one member of association cannot be replaced by another species. Mutualism require close physical contact between interacting organisms. Relationship of mutualism allows organism to exist in habitat that could not be occupied by either species alone. Mutualistic relationship between organisms allows them to act as a single organism. Example of mutualism is lichens. Lichens are an excellent example of mutualism. They are, they are, they are the association of specific fungi and certain genus of algae. In lichen, the fungal partner is called mycobiont and algal partner is called phycobiont, is the member of cyanobacteria and green alga, जैसे ट्रबाक्सा। तो कहने का तात्पर्य यह है कि लाइकेन का जो है या संबंध, ये लाइकेन डुअल ऑर्गेनिज्म है, इसमें दो ऑर्गेनिज्म रहते हैं लेकिन यूनिफाइड वे में काम करते हैं। तो एक तो इसमें फाइकोबायोंट होता है और एक माइकोबायोंट होता है, एक फंजल, फंगल पार्टनर होता है और एक एल्गल पार्टनर होता है।
दोनों के काम अलग-अलग हैं। एल्गी फोटोसिंथेसिस का काम करता है और फंजाई, उम, रिप्रोडक्शन का काम करता है, ऐसा कहा जाता है। एब्जॉर्ब, मॉइस्चर एब्जॉर्बेंस के लिए एरिया इन्हांस करता है। तो mutualism का एक एक्सीलेंट एग्जाम्पल है lichen. Syntrophism is an association in which the growth of one organism either depends on or improved by the substrate provided by another organism. इसमें एक, इस इंटरेक्शन में एक ऑर्गेनिज्म का, अ, जो ग्रोथ है वह निर्भर करता है या बेहतर हो जाता है जब दूसरा ऑर्गेनिज्म सबस्ट्रेट प्रोवाइड करता है। In syntrophism both organism in association get to benefit from each other. दोनों को ही बेनिफिट दोनों पार्टनर को होता है। यहाँ compound A utilized by population 1, compound B utilized by population 2 और compound C utilized by both population 1 plus 2. Product. In this theoretical example of syntrophism, population 1 is able to utilize and metabolize compound A, forming compound B, but cannot metabolize beyond compound B without cooperation of population 2. Population 2 is unable to utilize compound A, but it can metabolize compound B, forming compound C. तो अब देखिए बी कंपाउंड जो ये बना रहा है, ये बी कंपाउंड जो है इस्तेमाल कर रहा है सेकेंड पॉपुलेशन, ये सबस्ट्रेट का पहले थोड़ा कन्वर्जन पॉपुलेशन 1 का हुआ, ए से उसने उसे डिग्रेड करके बी बनाया। अब मान लीजिए स्टार्च है, कोई उसे नहीं डिकम्पोज कर पा रहा है, तो एक पॉपुलेशन है जो स्टार्च से ग्लूकोज बना देता है या स्टार्च से जो है गैलेक्टोज, अ, सुक्रोज बना देता है, और दूसरा पॉपुलेशन जो है वो सुक्रेज, सुक्रोज को तो डाइजेस्ट ब्रेक कर सकता है पर स्टार्च को नहीं कर सकता है, सेलुलोज को नहीं कर सकता है। तो ऐसी स्थिति में दूसरा ऑर्गेनिज्म पहले ऑर्गेनिज्म पर निर्भर हो गया कि उसके द्वारा दिए गए सबस्ट्रेट पर ही वो काम कर पाएगा, और तब वह काम करके सी बनाता है और छोटे मॉलिक्यूल ग्लूकोज बनाता है। The both population 1 and 2 are able to carry out metabolic reaction which lead to the formation of the end product that neither population could produce alone. तो उनमें से जैसे मान लीजिए सेलुलोज का ही मैं बात कर रहा था, तो पॉपुलेशन वन सेलुलोज का ब्रेक डाउन एक सर्टेन लेवल के आगे नहीं कर पाता है, और पॉपुलेशन बी जितना पॉपुलेशन ए कर लिया वहाँ से आगे की क्षमता डिग्रेड करने की पॉपुलेशन बी में है। तो इस प्रकार से पॉपुलेशन बी ए पर निर्भर हुआ। अब एक एग्जाम्पल यहाँ पर देखा जाए, methanogenic ecosystem in sludge digester. Methane produced by methanogenic bacteria depends upon interspecies hydrogen transfer by other fermentive bacteria. Anaerobic fermentative bacteria generate carbon dioxide and hydrogen utilizing carbohydrates, which are then utilized by methanogenic bacteria to produce methane. तो ठीक है, ये जो फर्मेंटिव प्रोसेस है इसमें दो माइक्रोब इन्वॉल्व हो जाते हैं। एक माइक्रोब जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है उसको ब्रेक करके CO2 और H2 देता है, और तब उसका यूटिलाइज करते हुए दूसरा माइक्रोब जो मिथेनोजेनिक बैक्टीरिया है यह मीथेन प्रोडक्शन का काम करता है। लैक्टोबैसिलस दूसरा एग्जाम्पल है, Lactobacillus aeruginosus and Enterococcus faecalis. In the minimal media Lactobacillus aeruginosus and Enterococcus faecalis are able to grow together but not alone. साथ रहेंगे तो ग्रो कर जाएँगे, अलग रहेंगे तो नहीं, दोनों में कोई नहीं ग्रो पर। क्यों ऐसा है भाई? The synergistic relationship between E between Enterococcus faecalis and L aeruginosus occurs in which E faecalis क्या करता है, तो require folic acid which is produced by L aeruginosus and in turn Lactobacillus require phenylalanine which is produced by the Enterococcus faecalis. अब यहाँ एक दूसरा एग्जाम्पल है कि दोनों एक दूसरे के द्वारा दिए गए कंपाउंड के द्वारा अपनी गतिविधि को बढ़ाते हैं। तो ये दूसरा एग्जाम्पल हो गया लैक्टोबैसिलस एरोबिनोसस और इंटेरोकॉकस फेकेलिस।
ई फेकेलिस को फॉलिक एसिड की ज़रूरत है, कौन देगा? एल एराबिनोसस देगा। और बदले में वह लैक्टोबैसिलस को किस चीज़ की ज़रूरत है? फिनाइल एलानिन की। अब फिनाइल एलानिन कौन प्रोड्यूस करता है? तो इंटेरोकॉकस फेकेलिस। तो दोनों एक दूसरे से लिंक्ड हैं, एक दूसरे की गतिविधि और उत्पाद के द्वारा अपनी गतिविधि को आगे बढ़ाते हैं, सिंक्रोनाइज हैं, इसीलिए इसको सिंट्रॉफिज्म नाम दे दिया गया है। ये दोस्तों, ये नया एक नाम सामने में आया है सिंट्रॉफिज्म। तो इसमें यह दिखाने की कोशिश किया गया है कि ऐसा MICROBIAL इंटरेक्शन हो रहा है जिसमें उनकी गतिविधियाँ सिंक्रोनाइज है, एक दूसरे पर निर्भर है, एक एक काम करता है तो फिर दूसरा दूसरा आगे का काम उसे उसमें कर सकता है, तो इसलिए इसे सिंट्रॉफिज्म भी कहा जाता है। Protocooperation, it is relationship in which an organism is in an in association is mutually benefited with each other, दोनों लाभान्वित होंगे। This interaction is similar to mutualism, but the relationship between organism in protocooperation are not obligatory as in mutualism. तो एक देखिए, अभी तक हम लोग तीन देखा हम लोगों ने। पहला था mutualism, दोनों को लाभ और दोनों पर वह संबंध ऑब्लिगेटरी अनिवार्य है, एक के बिना दूसरे कल्पना नहीं की जाएगी। और दूसरा सिंट्रॉफिज्म, जिसमें सिंक्रोनाइजेशन हो गया है दोनों की गतिविधि की, और वहाँ पर दूसरा क्या चीज़ था, mutualism एक था, दोनों को लाभ और अनिवार्य रिलेशन। सिंट्रॉफिज्म में क्या था कि ये वो रिलेशन है, दोनों को लाभ, पर एक की गतिविधि पर दूसरे की गतिविधि निर्भर करती है। और तब protocooperation, जहाँ दोनों को लाभ हो रहा है पर वह संबंध ऑब्लिगेटरी नहीं है। Association of Desulfovibrio and Chromatium, it is a protocooperation between carbon cycle and sulphur cycle. Interaction between nitrogen fixing bacteria and cellulolytic bacteria.
अब अगला टाइप है commensalism. It is relationship in which one organism commensal in the association is benefited while other organism or host of the association is neither benefited nor harmed. अब जैसे क्लेडोफोरा पे एक एल्गी चढ़ा हुआ है, क्लेडोफोरा एल्गी स्नेल पे चढ़ा है, स्नेल को उससे कोई नुकसान नहीं है, क्लेडोफोरा लाभ पा रहा है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक वितरित हो जा रहा है। It is a unidirectional association and if the commensal is separated from the host, it cannot survive. Non-pathogenic E. coli in intestinal tract of human, ये है एग्जाम्पल कॉमेंसलिज्म का। ई कोलाई जो मानव के आंत में रहता है, ये कॉमेंसल का, कॉमेंसलिज्म का एग्जाम्पल है। E. coli is a facultative anaerobe that uses oxygen and lowers the oxygen concentration in the gut, which creates a suitable environment for obligate anaerobes such as bacteroids. E. coli is host which remains unaffected by bacteroids. Flavobacterium and Legionella pneumophila. Flavobacterium excretes cysteine which is used by Legionella pneumophila and survives in the aquatic habitat. तीसरा, nitrification. Nitrosomonas oxidizes ammonia into nitrite and finally Nitrobacter uses nitrite to obtain energy and oxidize it into nitrate. तो ये कॉमेंसलिज्म का एग्जाम्पल हुआ, एक को लाभ है और दूसरे को नहीं, दूसरे को न लाभ न हानि, नाइदर बेनिफिटेड नॉर हार्म दूसरा, और पहला जो है उसे लाभ है। Amensalism, when one microbial population produces substance that, that is, that are inhibitory to other microbial population, then this interpopulation relationship is known as amensalism or antagonism. It is negative relationship. एक के द्वारा जो सबस्टांस निकल रहा है दूसरे पर निगेटिव इफेक्ट डाल रहा है, इनहिबिटरी है उसके लिए। The first population which produces inhibitory substance are unaffected or may gain competition and survive in the habitat, while other population get inhibited. This chemical exhibition is known as antibiosis. Example of, uh, amensalism is lactic acid produced by lactic acid bacteria in the tract, a human organ.
Lactic acid produced by many normal flora in the, uh, this tract is inhibitory to many pathogenic organisms such as Candida albicans. तो यहाँ पर ये है कि किसी आर्गन विशेष में लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस हो रहा है लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया के द्वारा, और वो इनहिबिट कर रहा है दूसरे पैथोजेनिक फॉर्म्स को जैसे Candida albicans. Skin normal flora, fatty acid produced by skin flora inhibits many pathogenic bacteria in skin. Thiobacillus thiooxidans, Thiobacillus thiooxidans produces sulfuric acid by oxidation of sulfur, which is responsible for lowering of the pH in the culture media, which inhibits the growth of most other bacteria. Another type is competition. The competition represents a negative relationship between two microbial population in which both the population are adversely affected with the respect to their survival and growth. Competition occurs when both population use the same resource, such as the same space or even the same nutrition. So the microbial population achieves lower maximum density or growth rate. Microbial population competes for any growth limiting resource such as carbon source, nitrogen source, phosphorus source or vitamin growth factor, vitamin and growth factor, etc. Competition inhibit both population from occupying exactly the same ecological niche because one will win the competition, the other one is eliminated. Example of competition, competition between Paramecium caudatum and Paramecium aurelia. Both species of Paramecium feeds on the same bacteria, bacterial population. When these protozoa are placed together, P. aurelia, Paramecium aurelia grows at the better rate than, uh, Paramecium caudatum due to competition.
Parasitism is a relationship in which one population, parasites, gets benefited and derive its nutrition from other. The two population is there, one is getting benefited, one is parasite, another is host. Host benefit, parasite benefited in this association, but host is harmed. The host-parasite relationship is characterized by a relatively long period of contact which may be physical or metabolic. Some parasite lives outside the host cell, known as ectoparasite, while other parasite lives inside the host, such as endoparasite. Example of parasitism are A. Viruses. Viruses are an obligate intracellular parasite that exhibit great host specificity. There are many viruses that are parasite to bacteria. They are known as bacteriophage, fungi, algae and protozoa. Cyanophage. Another example is Bdellovibrio, and Bdellovibrio is ectoparasite to many gram-negative bacteria. Bdellovibrio is ectoparasite to many gram-negative bacteria. तो डियर स्टूडेंट्स, इसमें हम लोगों ने अनेक प्रकार के पैरासिटिक रिलेशन पे विचार किया, जिसमें आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि जो इंटरेक्शन हो उस इंटरेक्शन का एग्जाम्पल MICROBIAL साइड से आए, ठीक है ना। या तो इकोलॉजिकल रिलेशन ऐसा होता है दो ऑर्गेनिज्म के बीच में, वो छोटे बड़े कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन एग्जाम्पल सर्च करते समय हम लोग को यह ध्यान देना चाहिए कि MICROBIAL पॉपुलेशन को ही कंसिडर किया जाए। अनेक जगह पे मैंने यह कार्य किया है, वैसा ही एग्जाम्पल ढूंढा है। अब जैसे मान लीजिए एक बार हम लोग पुनः इस नज़रिए से देख लें कि देखिए एक बैक्टीरिया नाइट्रोसोमोनास और दूसरा नाइट्रोबैक्टर। नाइट्रोमोनास अमोनिया से नाइट्राइट बनाया Nitrosomonas and Nitrobacter. Nitrification, Nitrosomonas oxidizes ammonia to nitrite. तो नाइट्रो नाइट्रोसोमोनास ने अमोनिया से नाइट्राइट बनाया और नाइट्रोबैक्टर जो है उस नाइट्राइट से नाइट्रेट बना लिया। तो ये एग्जाम्पल सटीक है, दोनों बैक्टीरिया का कंसिडरेशन है। इसी तरह दूसरा एक एग्जाम्पल में लेजिनेला न्यूमोफिला कॉमेंसल और फ्लेवोबैक्टीरियम दूसरा बैक्टीरियम है, तो ये भी दोनों बैक्टीरिया का एग्जाम्पल है। ई कोलाई का एग्जाम्पल दिया गया और बैक्टीरियोइड और ई कोलाई का, तो यह भी ठीक है। डी सल्फोवाइब्रियो और क्रोमैटियम का एग्जाम्पल protocooperation में, यह भी ठीक है। Anaerobic fermentative bacteria and Methanobacter, यह भी ठीक है। Lactobacillus and Enterococcus, Enterococcus faecalis and lacto Lactobacillus arabinosus, यह भी ठीक है। तो कहने का तात्पर्य है कि इसी तरह प्रयास यह रहना चाहिए कि दो MICROBIAL का ही नाम लिया जाए। धन्यवाद दोस्तों, आप लोग ने सुना ध्यानपूर्वक। Thank you very much.